भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, CTET का Certificate और मार्कशीट के लिए आपको कुछ चीजें करनी है और ये चीजें आपको बड़ी सावधानी से करनी है। क्या-क्या चीजें करनी है, कौन-कौन सी सावधानियां रखनी है, वो मैं आपको बता देता हूं। इसके बाद ही आपका CTET का Certificate और मार्कशीट Digilocker में आएगा। चलिए एक एक करके मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं। सबसे पहले आपको Digilocker App डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से, जहां से आप अपना व्हाट्सएप डाउनलोड करते हैं। प्ले स्टोर से अपना Digilocker App डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपको इसमें साइन अप करना है। साइन अप, साइन अप यानी कि अकाउंट बनाना है। साइन अप का मतलब होता है अकाउंट क्रिएट करना। अगर आपका इसमें अकाउंट क्रिएट नहीं है, आपको साइन अप करते समय कुछ चीजें ध्यान में रखनी है, जैसे अपना नाम एकदम सही भरना है आपको, अपनी डेट ऑफ बर्थ सही भरनी है, अपना जो मोबाइल नंबर है वो आपको जो आधार कार्ड से लिंक है, जो आधार कार्ड से लिंक है वही डालना है, क्योंकि बच्चे इसमें अपनी डिटेल्स फिल करने में गलती कर देते हैं और फिर उनका Digilocker भी ठीक से ओपन नहीं होता है और ना ही उनका मार्कशीट और Certificate आता है। तो ध्यान से आपको करना, सबसे पहले Digilocker App डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। डाउनलोड करने के बाद आपको इसमें साइन अप करना है और साइन अप करोगे तो आपके पास एक फॉर्म आ जाएगा। उस फॉर्म को आपको भरना है, अपना नाम, date of birth, mobile number. याद रखिएगा मोबाइल नंबर वही होना चाहिए जो आपके आधार कार्ड से लिंक है। जब आप अपनी डिटेल इसमें भर लोगे और अकाउंट क्रिएट कर दोगे तो सबसे पहली तस्वीर आपको इस तरह की दिखाई देगी। सबसे पहली तस्वीर आपको इस तरह की दिखाई देगी जहां पर गवर्नमेंट के, सेंट्रल गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स हैं, स्टेट गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स हैं। फिर नीचे ही आपको एजुकेशन का एक सेक्शन दिखेगा। एजुकेशन के सेक्शन में आपको जाना है। अच्छा, एजुकेशन के सेक्शन में जाने से पहले आपको एक चीज और करनी है। सबसे पहले ये जो मेन मेन्यू होता है, जो तीन डॉट होते हैं यहां पर, उन पर क्लिक करके जो इश्यूड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, इश्यूड डॉक्यूमेंट्स यानी कि आपको डॉक्यूमेंट्स इश्यूड कर दिए गए हैं या फिर नहीं कर दिए गए हैं, इस पर क्लिक करके आपको देख लेना है कि आपके डॉक्यूमेंट्स आए हैं या फिर नहीं आए हैं। अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं आए हैं तो आपको क्या करना है, अब मैं आपको देख दिखा देता हूं। मैंने इश्यूड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक किया, मेरा आधार कार्ड आ गया है, मेरा टेस्ट Certificate आ गया है CTET का, मेरी मार्कशीट आ गई है। ये जो मेरे Certificate और मार्कशीट हैं ये पुराने वाले हैं, यानी कि जो सबसे पहले 2019 का जो मैंने दिया था उसके मार्क Certificate और मार्कशीट हैं ये, ठीक है। अगर आपको इसमें कुछ नहीं मिले फिर आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा नीचे करके यहां पर आप देख सकते हैं एजुकेशन वाले सेक्शन में आ जाना है। मैंने आपको बताया था पहले था सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर था स्टेट गवर्नमेंट, फिर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, यहां आपको एजुकेशन दिख जाएगा। क्या दिख जाएगा? एजुकेशन वाला सेक्शन दिख जाएगा। एजुकेशन वाले सेक्शन में ये देखिए central board of secondary education यानी कि सीबीएसई लिखा है। अब इस सीबीएसई पर ही आपको क्लिक करना है। क्या करना है? सीबीएसई पर ही आपको क्लिक करना है और आप क्लिक कर दोगे इस पर तो पहला ही यहाँ पर टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट Certificate का ऑप्शन होगा, दूसरा टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट मार्कशीट का ऑप्शन होगा। अब इनमें से किसी एक पर आपको क्लिक करना है, जैसे ये Certificate का है तो इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपको यहाँ पर एक दो चीज दिखाई देगा। यहाँ पर आपको क्लिक कर दोगे तो सबसे पहले आधार नाम, आपका नाम आ जाएगा, फिर आपको अपना रोल नंबर भरना है। क्या करना है? आपको अपना रोल नंबर भरना है। जब आप इसमें रोल नंबर भर दोगे, यहां पर आप सेलेक्ट ईयर मंथ, इसमें क्या होगा मैं आपको बता देता हूं। इसमें होंगे आपके CTET. अगर आपको इसमें अपना CTET में जनवरी 2021 अगर दिखाई दे जाए तो उस पर ही क्लिक करना है। जब तक आपको CTET जनवरी 2021 उसमें दिखाई नहीं देगा, आप समझ जाना आपका Certificate Marksheet नहीं आई है, है ना। तो जिसकी मार्कशीट और Certificate आएगी या फिर हम आपको बता देंगे, नोटिस में बता देंगे। ये चीजें मैं क्यों बता रहा हूं पहले से, अभी आपका मार्कशीट और Certificate आने से पहले ये प्रोसेस पूरी मैं आपको क्यों बता रहा हूं, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो आपका जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती आई है उसमें अप्लाई करना चाहते हैं और उससे पहले आपका जो लास्ट डेट है उससे पहले आपका Certificate और मार्कशीट भी आनी है, और Certificate Marksheet आएगी तब आप ये सारी प्रोसेस करोगे, और अगर फिर इसमें कोई गलती होगी तो फिर आप लटक जाओगे, है ना। तो ना ही आपका हाल ही में जल्दी से ही फिर मार्कशीट Certificate मिलेगा और ना ही आप फॉर्म भर पाओगे, है ना। तो यहां पर जैसे ही इसकी मार्कशीट और Certificate आ जाएंगी, हम आपको तुरंत कम्युनिटी पोस्ट पर बता देंगे और तुरंत हमारे Telegram में बता देंगे। आपको Telegram का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर सरकारी अध्यापक आप सर्च करोगे, मेरा फोटो लगा है Telegram में, वहां पर आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। वहां सभी टीचिंग एग्जाम्स की तैयारी करवाई जाती है, वीडियो के नोटिफिकेशन दिए जाते हैं, न्यूज़पेपर में जो भी न्यूज आती है वो हम देते हैं। और जैसे ही आपका CTET का Certificate और मार्कशीट आएगी, सबसे पहले न्यूज हम आपको दे देंगे, ठीक है। तो ये करके आपको गेट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक कर लेना है, यहां पर इसको राइट कर देना है। यहां पर याद रखिएगा, रोल नंबर डालने के बाद अगर यहां पर CTET जनवरी 31 2021 नहीं आया तो समझ जाना आपका Certificate Marksheet नहीं आई है। आपको यहां पर एक डेट मिलेंगी, अभी बहुत सारी डेट होंगी इसमें, अभी बहुत सारी डेट होंगी इसमें, जैसे यहां पर 2018, 2019, आपको देखना है 2021 जनवरी। अगर 2021 जनवरी नहीं लिखा है तो आप समझ जाना कि आपका Certificate और मार्कशीट नहीं आई है। जैसे ही जनवरी 2021 यहां पर लिखा आ जाए उस पर क्लिक कर देना और यहां पर राइट क्लिक करके यहां पर गेट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक कर लेना। जब आप Certificate कर लोगे तो फिर दोबारा बैक जाना है आपको, फिर दोबारा बैक जाकर मैं आपको दिखा देता हूं, फिर दोबारा बैक जाना है आपको और बैक जाकर फिर दूसरे वाले पर क्लिक करना है मार्कशीट के लिए। मार्कशीट के लिए अलग इस पर क्लिक करना है और Certificate के लिए अलग। अगर आपके मार्कशीट और वो सारी चीजें आ गई होंगी तो आपको कहां चेक करना है, आपको इश्यूड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करना है। मैं आपको बता देता हूं, देखिए मैं आपको बता देता हूं, अगर आपको सबसे पहले ही सबसे पहले चेक कर लेना, इसमें सबसे पहले इसी में चेक कर लेना। सबसे पहले जब आप इसमें साइन अप कर लोगे, अकाउंट बना लोगे, तो ये जो तीन डॉट दिख रहे हैं आपको, तीन डॉट, या फिर आपको यहां पर नीचे सेक्शन दिख जाएगा इश्यूड डॉक्यूमेंट्स का, यहां पर भी आपको एक सेक्शन दिख जाएगा, उस पर क्लिक कर लेना, या फिर इन तीन डॉट्स पर क्लिक कर लेना। इन पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर इश्यूड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करना है। आपको यहां पर इश्यूड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे, अगर आपके इश्यूड डॉक्यूमेंट्स आ गए हैं Certificate और मार्कशीट, तो तो आपके यहां पर इस तरह से आ जाएंगे। अगर नहीं आए हैं तो फिर आपको सीबीएसई, यहां पर जो सीबीएसई है इस पर क्लिक करना है। फिर आपको टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये दो हैं, एक मार्कशीट का है, एक Certificate का है, इन पर एक पर क्लिक करना है और ये अपनी सारी डिटेल्स यानी कि रोल नंबर भर के सेलेक्ट ईयर मंथ करके गेट डॉक्यूमेंट्स कर लेना है। अगर इसके अलावा भी आपके पास कोई डाउट बच रहा है या फिर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। इसके अलावा आप लोग किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अभी रीट की तैयारी कर रहे हैं, जूनियर एडिट शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चलिए, ये कुछ छोटी सी इंफॉर्मेशन थी, मुझे लगा कि आपको अभी दे दूं, क्योंकि ये वीडियो मैं तब बनाने वाला था जब आपके Certificate और मार्कशीट आ जाएं, लेकिन मैंने इसलिए पहले बनाई है क्योंकि आपके बाद में कोई गलती ना हो। अगर कोई इश्यू हो जाता है ऐप खुलने में या फिर किसी में, तो बाद में हमें मैसेज करना, फिर तुरंत उसको सॉल्व करवा देंगे। ठीक है, चलिए मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।